kishan bhaiyo नमस्कार, जय श्री राम। मैं अमन कौशिक फिर से एक नए video में आप सभी किसान भाइयों का YouTube channel online किसान में स्वागत करता हूं। तो आज के इस video में हम बात करने वाले हैं माहू की आ, ऐसी कौन सी दवा का उपयोग करें जो सस्ती भी हो और माहू का नियंत्रण पूर्ण रूप से हमारी धान की फसल में हो जाए। तो इसके लिए आपको इस video को लास्ट तक देखना होगा और चैनल में नए हो तो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन नीचे आ रहा होगा, उसे दबाकर बेल नोटिफिकेशन ऑन करना होगा ताकि आने वाली हर एक वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। किसान भाइयों, जो mahu ka niyantran होता है वो आ, आ, करना बहुत ही किसान भाई इस माहू के नियंत्रण में फेल खा जाते हैं। वो वजह ये होती है किसान भाइयों, क्योंकि जब हम माहू का अटैक हमारी धान की फसल में हो जाती है तब हम माहू के लिए दवा का स्प्रे करते हैं। लेकिन आज की इस video में हम ऐसी जानकारी देने वाले हैं जो दवाइयाँ सस्ती भी होगी और इसका नियंत्रण हमारी धान की फसल में पूर्ण रूप से हो पाएगी। तो हम बात करते हैं माहू की दवाई हमारी धान की फसल में कब डालनी चाहिए। तो माहू की जो दवाई है हमारी धान की फसल में जब आ, आ, हमारी धान की फसल गर्भावस्था में या पेनिकल इनिशिएशन स्टेज में आती है तो उस दौरान हमारी धान की फसल में माहू का स्प्रे हमें माहू की दवाई का स्प्रे हमें कर लेनी चाहिए। अभी जो मैं दवाई आपको बताने वाला हूँ किसान भाइयों, चार दवाइयों के नाम, चार दवाइयों की टेक्निकल नाम मैं आपको बताने वाला हूँ। इन टेक्निकल नाम को आप नोट कर सकते हैं और ये ये टेक्निकल नाम की जो दवाइयाँ हैं अनेक कंपनियाँ जो है अनेक नामों से बनाती है। उस इस टेक्निकल के नाम इस टेक्निकल नाम को लिखकर आप दवाई की दुकान में जाकर इस दवाई को ले सकते हैं। तो हम बात करेंगे सबसे पहले जो पेनिकल पेनिकल इनिशिएशन जो स्टेज होती है या गर्भावस्था जो स्टेज होती है, उस दौरान हमें माहू का स्प्रे हमारी धान की फसल में अगर माहू नहीं दिख रही है तो उस दौरान भी हमें माहू की दवाई का स्प्रे कर लेनी चाहिए। क्योंकि किसान भाइयों, जब हम माहू जब दिखाई देती है तो उस दौरान हम माहू का दवाई, सस्ती दवाइयों का उपयोग करते हैं और नियंत्रण हो जाता है। लेकिन वो सस्ती जो दवाइयाँ होती है वो आ, माहू की जो हाँ, माहू के जो अंडे आती है उसको मार नहीं पाती है या उसको पैरालाइज नहीं कर पाती है, जिससे माहू का दोबारा अटैक होने की जो संभावना है हमारी धान की फसल में हो जाती है। तो इसके लिए हमें आ, सबसे पहले आ, सस्ती दवाइयों का उपयोग करना चाहिए। सस्ती दवाइयों की जो टेक्निकल नाम है मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको इस video को एक लाइक ज़रूर करना होगा। चैनल में नया हो तो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दबाकर बेल नोटिफिकेशन ऑन करना होगा और इस video को और भी किसानों तक शेयर करना होगा ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुँच सके। तो सबसे पहले हम बात करते हैं mahu ki sasti टेक्निकल की बात बारे में। तो buprofezin जो आ, आती है, buprofezin 25% SC जो फार्मूलेशन में जो दवा आती है ये आ, सबसे अच्छी दवा है। इसकी अगर डोज की हम बात करें किसान भाइयों तो इसको हम 300 से 400 ml पर एकड़ के हिसाब से इसका स्प्रे कर सकते हैं। और इस ये जो सस्ती जो दवाइयाँ होती है किसान भाइयों, सात से दस दिन तक हमारी धान की फसल में आ, काम करती है या सात से दस दिन तक हमारी धान की फसल को माहू से बचा कर रखती है। सिस्टेमिक पॉइजन की ये दवाइयाँ होती है। दूसरे नंबर पे हम बात करते हैं ये टेक्निकल की, तो imidacloprid वो बहुत से किसान जानते होंगे, इमिडा सेल सुपर या अन्य नामों से ये दवाइयाँ बायर की जो admire नाम से मिलती है। इसकी जो प्रतिशत होती है इसमें imidacloprid जो सत्रह दशमलव आठ एस एल फार्मूलेशन में होती है। इसके अलावा इसमें imidacloprid जो है तीस दशमलव एक परसेंट वाली जो इमिडा आती है उसका उपयोग भी कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं इसकी मोड ऑफ एक्शन की, तो ये कॉन्टैक्ट और सिस्टेमिक प्रकार की दवाइयाँ होती है। इसका स्प्रे आप जब माहू की अटैक हो चुकी है उसके दौरान भी कर सकते हैं और जब नहीं हुई है सिस्टेमिक तौर पे ये दवाइयाँ काम करती है। तीसरे नंबर पर हम बात करते हैं kishan bhaiyo, तीसरे नंबर पर दवाइयाँ आती है thiomethaxam पच्चीस दस पच्चीस प्रतिशत डब्ल्यू जी फॉर्म में आती है और यही दवाई जो है thiomethaxam thirty percent F S form formulation में आती है। इसका स्प्रे आप प्रिवेंटिव तौर में कर सकते हैं जब हमारी धान की फसल में माहू का अटैक नहीं हुआ हो तो। तो इस प्रकार इन सस्ती दवाइयों का उपयोग कर आप mahu ka niyantran कर सकते हैं। तो kishan bhaiyo, जब हम सस्ती दवाइयों को बताने का मतलब मेरा ये था कि जब आठ से सात से दस दिन तक इन दवाइयों का असर जो है हमारी धान के फसल में होती है, तो उसके बाद हमें महंगी दवाइयों का स्प्रे हमारी धान के फसल में कर लेनी चाहिए, क्योंकि ये दवाइयाँ जो है आठ से दस दिन या बारह दिन तक मौसम के हिसाब से या पाँच छः दिन तक इसकी असर जो है हमारी धान की फसल में होती है। तो इसके बाद ही हम दस दिन बाद हम दूसरा स्प्रे mahu ki dawa के लिए करेंगे, तो वो उसकी जानकारी हम नेक्स्ट video में देंगे। तो उसके लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल नोटिफिकेशन ऑन करना होगा ताकि आने वाली नेक्स्ट video की जानकारी आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं फिर एक नए video में, तब तक के लिए जय श्री राम, वंदे मातरम।